नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with suman rathore पे। आज हम बनाएंगे एकदम गर्मा गर्म और फूले फूले paneer ke parathe, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, साथ ही हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। इसे आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए बनाएं या फिर Breakfast में, दोनों में ही ये बहुत अच्छे लगते हैं और सभी के फेवरेट होते हैं। और इस वीडियो में मैंने आपसे ये सीक्रेट ट्रिक शेयर की है जिससे जो paneer ke parathe हैं आपके, आप कोई भी पराठा बनाएं वो बिल्कुल भी फटेगा नहीं, मसाला बिल्कुल बाहर नहीं निकलेगा और एकदम फूले फूले पराठे बनेंगे। तो रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करना। तो चलिए बिना किसी देरी के पराठा बनाना शुरू करते हैं। पराठे के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो इसके लिए आपको एक बोल में लेना है गेहूं का आटा। तो दो कप भर के मैं यहाँ पर गेहूं का आटा ले रही हूँ। आटा आपको छान करके लेना है। इसमें एक छोटा चम्मच हम नमक डाल देंगे और अब नमक को अच्छे से आप आटे के अंदर मिला दें। अब आपको आटा गूंथने के लिए पानी लेना है। तो एक कप मैंने हल्का गर्म पानी लिया है। थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें डालते जाएंगे और इसका आटा गूंथ करके रेडी करेंगे। तो पानी आप हल्का गर्म लें। मैंने एक कप पानी लिया है पूरा, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। और आटा आपको जैसा कि आप रोटी बनाने के लिए डेली आप आटा लगाते हैं बस वैसा ही लगाना है। उससे थोड़ा सा सख्त होगा आटा, ना तो बहुत सॉफ्ट लगाना है ना ही बहुत हार्ड लगाना है। नॉर्मल आपको आटा गूँथ करके रेडी करना है। तो इस तरीके से इसे गूँथ लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं आटे को मैंने अच्छे से गूँथ लिया है और नॉर्मल आटा लगाया है। ना तो ये आटा बहुत सख्त है ना ही बहुत सॉफ्ट। इतने आटे को गूंथने में हमारा पूरा एक कप पानी यूज़ नहीं हुआ है। आप देखिए तीन चौथाई कप पानी लगा है, दो तीन चम्मच बच गया है। अब हम आटे के ऊपर थोड़ा सा घी लगाएंगे। तो आधी छोटी चम्मच मैंने घी लिया है। आप घी की जगह ऑयल भी ले सकते हैं। अच्छे से घी को आटे पे लगा दें, इससे आटा हमारा एकदम चिकना और लचीला हो जाएगा, इस पे पपड़ी नहीं आएगी। तो घी को मैंने इस पे लगा दिया है अच्छे से। अब आप क्या करें, इस आटे को ढक कर के रख दें। तो एक ढक्कन लगा देंगे इसके ऊपर प्लेट का और इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि आटे में लचीलापन आ सके। जब तक आटा रेस्ट करता है तब तक हम फटाफट से स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। स्टफिंग के लिए मैंने ले लिया है पनीर। तो ये पूरा 200 ग्राम पनीर है, इसे मैंने कद्दूकस करके लिया है। आप देखिए इस तरीके से कद्दूकस करना है इसे। अब इसमें डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच से भी कम आपको हल्दी पाउडर लेना है इसके अंदर। एक चौथाई छोटी चम्मच डाल देंगे गरम मसाला। अब इसमें डालेंगे हम एक मीडियम साइज़ का प्याज। तो मैंने बिल्कुल बारीक काट करके प्याज लिया है, ये डाल दें। और तीन से चार इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। थोड़ा सा डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
अब इन सारे मसालों को हम पनीर के अंदर अच्छे से मिला देंगे। इस टाइम पे आपको इसमें नमक ऐड नहीं करना है, नमक हम आखिर में डालेंगे। तो देखिए सारी चीज़ों को मैंने पनीर में मिला दिया है, मसाला हमारा लगभग बन करके रेडी हो चुका है। अब आखिर में इसमें आपको डालना है नमक। तो एक छोटा चम्मच मैं यहाँ पर नमक डाल रही हूँ। नमक टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लेना आप। नमक को भी अच्छे से इसके अंदर मिला देंगे। नमक लास्ट में ही डालें, पहले डालने से क्या होता है कि नमक पानी छोड़ देता है तो मसाला हमारा उससे गीला और चिपचिपा हो सकता है। तो स्टफिंग रेडी हो चुकी है, इसे साइड में रख देंगे। अब अब देखिए आटे को चेक कर लेते हैं। तो इसे 10 मिनट हो गए हैं। अब एक बार फिर से आप आटे को थोड़ा सा गूँथ लें, जिससे एकदम लचीला और सॉफ्ट हो जाएगा, एकदम चिकना हो जाएगा। तो जब पराठे आप बनाएंगे ना वो बिल्कुल फटेंगे नहीं, स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगी। ये एकदम सीक्रेट तरीका होता है। तो आटा हमारा एकदम चिकना होना चाहिए। आटा रेडी हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है, इसकी लोइयाँ तोड़नी है। तो जिस तरह से आप रोटी के लिए लोइयाँ तोड़ते हैं उससे थोड़ी बड़ी साइज़ की लोई बनानी है आपको। पराठे के लिए थोड़ी मोटी लोई चाहिए होती है। तो मैंने कुल सात लोइयाँ बनाई हैं। अब एक एक लोई को लेंगे और इसे हाथ के बीच में इस तरह से अच्छे से मसलते हुए एकदम चिकना कर लेंगे, एक बॉल बना लेंगे। बॉल में एकदम क्रैक नहीं होना चाहिए, एक भी क्रैक। तो देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट और चिकनी बॉल रेडी हो गई है। इसे रखेंगे और दूसरी बॉल भी बना लेंगे। तो इसे भी आप हाथों के बीच में मसलते हुए एकदम चिकना कर लें। तो ये मैंने दूसरी लोई भी बना ली है। सेम इस तरीके से सारी लोइयाँ बना लेते हैं। तो ये लोइयाँ हमारी रेडी हो चुकी है। अब फटाफट से हम पराठा बनाएंगे। इसके लिए आपको एक लोई को लेना है और इसे रखना है चकले के ऊपर, थोड़ा सा दबाएंगे और इसके ऊपर लगाएंगे सूखा आटा। तो ये गेहूं का आटा ही है। अच्छे से आप लोई के ऊपर लगा लें दोनों तरफ। और अब इसे हम बेलेंगे। तो इसे आपको ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है, पूड़ी की साइज़ का बेलना है, ज़्यादा बड़ा नहीं बेलेंगे। तो मैंने इसे पूड़ी के साइज़ का बेल लिया है। अब आप क्या करें, इसके अंदर स्टफिंग भर लें। तो आपको स्टफिंग अच्छे से भरनी है इसमें। मैं पूरी दो चम्मच इसमें भर भर के डाल रही हूँ स्टफिंग। स्टफिंग बहुत सारी है, बिल्कुल कंजूसी नहीं करेंगे, अच्छे से स्टफिंग को भरेंगे ताकि पराठा खाने में भी टेस्टी लगे। और अब इसे हम बंद कर लेंगे। तो जिस तरह से आप मोमोज़ के अंदर मसाले को भर के बंद करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से इसे आपको बंद करना है। तो छोटी-छोटी प्लेट्स बनाते जाएं, पास में लाते जाएं और बंद कर लें इसे। बहुत ईजीली हो जाता है ये बंद, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे आपको बस इसे बंद करना है इस तरीके से। और ऊपर जो एक्स्ट्रा आटा आ गया है आप देखिए, इसको हम तोड़ करके अलग कर देंगे ताकि यह पराठा हमारा बीच में से मोटा-मोटा ना रहे, एकदम बराबर और इवन पराठा बने। इसे दबाते हुए चिपका लेंगे अच्छे से और थोड़ा सा फैला लेंगे। और अब इसके ऊपर लगाएंगे हम आटा। तो ये सूखा आटा जो है इसे आप दोनों तरफ लगा लें।
और अब आपको पराठे को हल्के हाथ से बेलना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, बिल्कुल हल्के हाथ से धीरे धीरे बेलेंगे तो अपने आप ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा। और देख सकते हैं मैंने पराठे को बिल्कुल धीरे धीरे बेल रही हूँ, बिल्कुल नहीं फटेगा क्योंकि आटे को हमने एकदम चिकना और लचीला बनाया है। यही सीक्रेट होता है पराठे के लिए कि आटा जितना चिकना और लचीला होगा पराठा उतना ही फूला फूला और अच्छा बनेगा। तो इसे मैंने पूरा बेल लिया है, अब इसे हम सेक लेंगे। तो पराठे को पकाने के लिए मैंने तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है, कोई तेल या घी नहीं लगाना है आपको, पहले सीधा आपको पराठे को गरम-गरम तवे पर डालना है और एक मिनट के लिए सेक लेना है। तो ये एक साइड से अच्छे से पक गया है तो इसे हम पलट देते हैं। और अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर लगाना है घी। तो अब इसके ऊपर घी लगाएंगे और अच्छे से इसके ऊपर फैला देंगे। और घी लगाने के बाद भी पराठे को पलटेंगे नहीं, एक मिनट के लिए पकने देंगे, उसके बाद पलटेंगे। अब आप इसे पलट दें और दूसरी साइड से भी इसे आपको घी लगा लेना है अच्छे से। तो दूसरी साइड घी लगाते ही आप देख सकते हैं कि पराठा फूलना यहाँ पर शुरू हो गया है, ये देखिए। तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है ये पराठा, कहीं से भी फटा हुआ नहीं है, अच्छे से फूला है। एक मिनट और पका लें और फिर से इसे पलट दें। तो इस तरीके से आपको अलटते पलटते हुए पराठे को जब तक ये अच्छे से सिक नहीं जाता, बढ़िया सा कलर नहीं आ जाता, तब तक सेकना है। तो देख सकते हैं बहुत प्यारा लग रहा है, अच्छे से पक गया है एक साइड से, दूसरी साइड से भी इसे पका लेंगे। तो ये पराठा हमारा बन करके रेडी हो गया है, इसे हमने अच्छे से पका लिया है, बहुत प्यारा कलर आया है इसके ऊपर और अच्छे से फूला भी है। तो इसे निकाल लेते हैं प्लेट में और सेम इस तरीके से दूसरा पराठा भी बनाएंगे। एक मिनट के लिए बिना घी तेल लगाए इसे पकाना है, फिर पलट देना है और इसके ऊपर घी लगाना है। अच्छे से घी को लगाएंगे और एक मिनट के लिए पकने देंगे, फिर इसे पलटेंगे और फिर से इसके ऊपर घी लगाएंगे। और घी लगाते ही आप देख सकते हैं ये फूलना शुरू हो जाता है, बिल्कुल बलून की तरह फूल गया है ये। तो बहुत ही बढ़िया पराठे बनते हैं, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बिल्कुल फूले फूले पराठे बनेंगे आपके भी। तो एक एक करके मैंने सारे पराठे यहाँ पर बना लिए हैं, एकदम गर्मा गर्म है, बहुत ही सॉफ्ट हैं। इवन ठंडे होने के बाद भी, भी पराठे सॉफ्ट बने रहते हैं। एक पराठे को मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर से आप देखिए स्टफिंग अच्छे से यहाँ पर भरी हुई है, ऐसा नहीं कि पराठा कहीं से खाली है कहीं से भरा हुआ है, एकदम परफेक्ट पराठे बने हैं। तो दोस्तों आपको ये Paneer Paratha ki recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।